देश और दुनिया की ताजा तरीन खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हमारे khabar7cnews channel को सब्सक्राइब करें।
विश्व प्रसिद्ध पहाड़ों की रानी मसूरी के समीप क्यारकुली गाँव के किसान गज्जे सिंह रावत ने अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने हेतु फूलों की खेती कर उन लोगों को आईना दिखाया जो कि रोजगार को एक दूसरे को कोसते हैं और पलायन की ओर अग्रसर हैं। गज्जे सिंह रावत उत्तराखंड के उन किसानों और उन युवाओं के लिए प्रेरणा हैं जो पहाड़ से रोजगार के नाम पर पलायन कर गाँव को छोड़कर मैदान की ओर भाग रहे हैं।
ये बताना चाहूँगा अपने उत्तराखंड सरकार को कि हम तो पहाड़ी क्षेत्र में सबसे बड़ी कमी ये है कि दो खेत यहाँ है तो दो एक फरलांग दूर है। अगर हमारी गवर्नमेंट चकबंदी कर ले, लागू कंपलसरी कर दे, तो हमारे पहाड़ से नंबर एक तो पलायन रुक जाएगा, रोज़गार मिलेगा। और ये फूलों का काम मैंने ये समझ लो कि पंद्रह साल हो गए मेरे को करते हुए, तो पंद्रह साल के अंदर मैंने ये लार्ज स्केल में शुरू कर दिया। मेरा कम से कम ये आठ दस बीघा में है पॉली हाउस जो लगे हुए हैं, तो उसमें से मेरा रोज़गार चल रहा है। लोकल आदमी को रोज़गार दे रखा है, माँ बहनों को रोज़गार दे रखा है। इस टाइम पंद्रह बीस आदमी मेरे पास रेगुलर काम कर रहे हैं और नज़दीक का नज़दीक है, गांव से गांव में मेरे को माँ बहनों को रोज़गार मिल रहा है। और ये फूल जो है ये हमारा दिल्ली भी जाता है, देहरादून भी जाता है, जेपी भी जाता है, मसूरी भी जाता है। इसकी मांग इतनी है कि हम इसको पूरा नहीं कर सकते हैं। और उत्तराखंड में अगर चकबंदी हो जाए तो ये समझ लीजिए कि उत्तराखंड का उद्धार हो जाएगा, क्योंकि पहाड़ से पलायन रुक जाएगा और कम से कम रोज़गार मिलेगा। और जब तक चकबंदी अगर गवर्नमेंट नहीं करती तब तक पलायन रुकेगा कैसे, क्योंकि इकट्ठा ज़मीन नहीं है। अगर चकबंदी कर दे, बंदोबस्त कर ले, लागू कर दे, कंपलसरी कर दे, तो उत्तराखंड बहुत आगे बन सकता है। क्योंकि हम पीछे इसलिए हैं कि दो खेत यहाँ है, हल उठा के जाना पड़ता है, दो खेत वहाँ है, दो खेत वहाँ है, तो कैसे कर लेगा पलायन, कैसे रुकेगा? कि जब तक हम चकबंदी नहीं करते हैं तो एक तरफा हमारी खेती होगी तो वहाँ पर हमें रोज़गार भी मिलेगा और कुछ भी हम कर सकते हैं। घेराबंदी करके, चकबंदी बना के, बाड़ करके बगीचा लगा सकते हैं। मैंने बगीचा का काम भी शुरू कर रखा, मत्स्य पालन शुरू कर रखा है। मत्स्य पालन मेरे पास है, बगीचा मेरे पास है, दो ढाई हज़ार पेड़ मैंने लगा चुके हैं, जबकि फल देने शुरू हो गए हैं। और रोज़गार भरपूर गाँव को दे रहे हैं, माँ बहनों को रोज़गार दे रहे हैं, ठीक है। इसीलिए पूरा अगर उत्तराखंड में चकबंदी लागू कर दे गवर्नमेंट तो पलायन हमारे रुक सकता है। मैं तो ये रिक्वेस्ट करूँगा सरकार से कि जल्दी से जल्दी इसको लागू करे। अब जबकि हमारे उत्तराखंड के बने हुए पंद्रह सोलह साल हो गए हैं, इस तरफ गवर्नमेंट का कोई ध्यान नहीं है। पर पलायन रुकेगा कैसे? ना शिक्षा है पहाड़ों में और ना चकबंदी है, तो शहर की ओर तो भागेगा ही रोज़गार के लिए आदमी। तो इसलिए पूरी जो पहाड़ की खेती है सारी अस्त व्यस्त हो गई, बंजर पड़ गई, पेड़ जम गए मोटे मोटे, पर बंजर रह गई। तो पलायन कहाँ से रुकेगा? रोज़गार तो कंपलसरी है ना।